दोस्तों, आज के इस वीडियो में cover करने वाला हूं आप लोगों के कुछ पूछे गए क्वेश्चंस को और यहां पर उन सभी क्वेश्चंस का आंसर करने वाला हूं। हालांकि दोस्तों, मैं यहां पर सोच रहा हूं अपने चैनल पे इस क्यू एन ए वाली सीरीज़ को बंद करने के लिए, क्योंकि मैं ये सोच रहा हूं कि अगर आप लोगों के जो भी क्वेश्चंस हैं उसका कमेंट में ही रिप्लाई कर दिया जाए तो ये जो क्यू एन ए वाली सीरीज़ है वो नहीं करनी पड़ेगी। एटलीस्ट अगर मैं सभी क्वेश्चंस का आंसर जो है वो आ, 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 कमेंट बॉक्स में ही जो भी आप कमेंट करेंगे वहाँ पे रिप्लाई कर दूंगा, तो ऐसे में आ, कोई क्वेश्चन बचेंगे ही नहीं जिसके लिए मुझे आ, यहाँ पर क्यू एन ए वाली सीरीज़ करनी होगी। तो आपका क्या ओपिनियन है इसके बारे में? हालांकि इसमें टाइम काफ़ी लगने वाला है रिप्लाई करने में सभी लोगों को एक एक करके, लेकिन मैं मैनेज कर लूँगा, मैं कोशिश करूँगा उसके लिए। आपका क्या ओपिनियन है? अपना ओपिनियन मुझे जरूर से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिएगा। दोस्तों, बात करूँ सबसे पहले क्वेश्चन के बारे में। सबसे पहला क्वेश्चन जो है वो निकल करके आता है यहाँ पर एस एम टेक की तरफ से। ये बोलते हैं कि ब्रो मेरा बजट जो है वो थर्टीन के का है और मैं कौन सा मोबाइल लूँ, प्लीज़ रिप्लाई। थर्टीन के के प्राइस में काफ़ी सारे स्मार्टफोन आते हैं, जैसे कि Realme eight आई स्मार्टफोन हो गया, या फिर यहाँ पर Realme Narzo thirty smartphone हो गया, और अभी में हाल ही में एक नया स्मार्टफोन लॉन्च हुआ है मोटोरोला की तरफ से, मोटो जी थर्टी वन करके। तो ऐसे में ये स्मार्टफोन एमोलेड डिस्प्ले के साथ में आता है, तो ये स्मार्टफोन अवेलेबल है, आप इन स्मार्टफोन के साथ में जा सकते हैं। दोस्तों बात करूं अगले क्वेश्चन के बारे में। अगला जो क्वेश्चन है वो निकल जाता है नरेश नुई की तरफ से। ये बोलते हैं कि can I buy Realme eight R, can I wait for Realme nine. तो अगर मैं आपको अभी बताऊं तो आपको अभी के टाइम पे Realme 9 स्मार्टफोन का वेट करना चाहिए, क्योंकि Realme 8 स्मार्टफोन ऑलरेडी पुराना हो चुका है और Realme 9 सीरीज बस आपको एक ही महीने बाद देखने को मिलने वाली है जनवरी में। तो ऐसी कंडीशन में आप Realme 8 को ना लेकर के 9 का वेट करेंगे तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेटर होगा। कंपनी कह रही कि हम यहाँ पर काफ़ी यूनिक फीचर्स के साथ में स्मार्टफोन को लाने वाले हैं, तो देखते हैं क्या होता है। और यहाँ पर इनका ये भी कहना है कि what about Realme 9 and Realme Q three Pro and Redmi Note eleven Pro is available, which price this mobile in next Flipkart और Amazon offer sale, explain please. तो Realme 9 सीरीज तो आ ही रही है, Realme Q3 Pro जो है वो अगर मुझे कंफर्म नहीं कि ये स्मार्टफोन इंडिया में आएगा ही, देखते हैं अगर आता है रीब्रांड होकर के तब तो अच्छी बात है। बाकी Redmi Note 11 Pro smartphone जो है वो भी आपको जनवरी लास्ट या फिर फरवरी के महीने में देखने को मिलने वाला है। और ये इन ये स्मार्टफोन किस प्राइस पॉइंट पर आएंगे अभी ये फिलहाल कंफर्म नहीं है, लेकिन आप ये मान करके चल सकते हैं कि बीस हज़ार से नीचे की ही प्राइस पॉइंट पर ये स्मार्टफोन आने वाले हैं। और फ्लिपकार्ट और अमेजोन की अपकमिंग जो नेक्स्ट ऑफर वाली सेल रहेगी उसमें क्या प्राइस पॉइंट होने वाली है इस उसके बारे में कुछ भी कहना मुश्किल है, क्योंकि एटलीस्ट अगर स्मार्टफोन की प्राइस ही नहीं पता है तो ऑफर में क्या प्राइस रहेगी ये हम कैसे बता सकते हैं। तो ये कुछ डिटेल है, आप Realme 9 का वेट कर लीजिए, आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। बात करूं अगले क्वेश्चन के बारे में। अगला जो क्वेश्चन है वो निकल जाता है मुस्तरी खान की तरफ से। ये बोलते हैं कि भाई Xiaomi 11i कब आएगा? Xiaomi 11i जो स्मार्टफोन है वो आपको देखने को मिलने वाला है लगभग, आप ये मान करके चल सकते हैं कि December के महीने में। कहा जा रहा है कि December में ये जो स्मार्टफोन है वो यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वो निकल जाता है वसीम खान की तरफ से। ये बोलते, बोलते हैं कि It will be 5G phone, don't worry, Realme 9 Pro and Realme 9 Pro Plus both will be great. तो मेरे भाई कहा भी ऐसा ही जा रहा है कि Realme 9 Pro and Realme 9 Pro Plus 5G smartphone ही होंगे, लेकिन देखते हैं आखिर आखिर आगे क्या होता है। बीच में डिटेल आई थी कि 9 Pro Plus 4G है, तो आज कर नहीं सकते क्योंकि कंपनी का कहना है कि पंद्रह हज़ार रुपये की प्राइस पे जो भी स्मार्टफोन आएंगे वो सभी के सभी 5G होंगे। तो अब ये सी बात है, Realme 9 Pro Plus जो स्मार्टफोन है वो 5G ही होने वाला है और इसकी जो प्राइस है वो पंद्रह हज़ार रुपये से ऊपर ही आपको देखने को मिलने वाली है। अगला जो क्वेश्चन है वो निकल गया निकल करके आता है प्रफुल्ल सिंह की तरफ से। ये बोलते हैं कि भाई माइक्रोमैक्स का 5G phone कब तक आएगा? माइक्रोमैक्स का जो 5G phone है वो आपको देखने को मिल सकता है इसी December के महीने में। कहा जा रहा है कि माइक्रोमैक्स का जो 5G phone है वो December पंद्रह पंद्रह December के आसपास में यहाँ पर इंडिया में लॉन्च हो सकता है, माइक्रोमैक्स प्लान कर रहा है। अब ये तो हर महीने में कहा जाता है कि इस महीने में आ रहा है, इस महीने में आ रहा है, लेकिन अभी तक एक भी स्मार्टफोन आए नहीं है। स्मार्टफोन आ जाए December में तभी हम माने कि माइक्रोमैक्स का 5G smartphone आ गया है। बाकी जो भी डिटेल आएगी मैं आपके साथ में जरूर से शेयर करूंगा। बात करूं अगले क्वेश्चन के बारे में, ये कह, अगला जो क्वेश्चन है वो निकल के आता है स्मार्ट दास की तरफ से। ये बोलते हैं कि Realme 9i में MediaTek Helio G90T का प्रोसेसर होगा। G90T का प्रोसेसर होना तो मुझे मुश्किल लग रहा है क्योंकि Realme 6 सीरीज में G90T का यूज किया गया था Realme 6 स्मार्टफोन में, तो G90T काफ़ी पुराना हो गया है। अभी जो MediaTek G सीरीज में काफ़ी लेटेस्ट लेटेस्ट प्रोसेसर है वो है MediaTek Helio G96। तो पॉसिबल है कि Helio G96 पे Realme 9 स्मार्टफोन आ सकता है। अगला जो क्वेश्चन है वो निकल जाता है आकांश राजपूत की तरफ से। ये बोलते हैं कि 4G में Realme 9i में Qualcomm Snapdragon 855 प्लस चाहिए, तो <laughs> ये तो मुझे नहीं लगता कि आने वाला है। अगला जो क्वेश्चन है वो निकल के आता है रुपेश की तरफ से। ये बोलते हैं कि सही तो है भाई, 5G का पता नहीं कब आएगा, प्राइस भी कम रहेगी। ये कहते हैं ये Realme 9 Pro Plus के 4G variant के लिए कह रहे हैं। तो सही बात है, अगर 4G भी आता है तब भी कोई दिक्कत नहीं है, 5G का कोई आता पता है नहीं कि कब आने वाला है। वैसे कहा जा रहा है कि नेक्स्ट ईयर 5G आएगा, 15 अगस्त वगैरह के टाइम पे ये अनाउंस होने वाला है। तो उसके बीच में तो यार हमारा स्मार्टफोन पुराना हो जाएगा, हम दूसरे स्मार्टफोन की प्लानिंग करना स्टार्ट कर देंगे। तो ये डिटेल है, देखते हैं आखिर एक्चुअल में क्या चीज़ें निकल करके आती हैं। बात करूं आपसे अगले क्वेश्चन के बारे में। अगला जो क्वेश्चन है वो निकल के आता है विपिन शुक्ला की तरफ से। ये बोलते हैं कि Rahul भाई क्या जो Realme 9 स्मार्टफोन है वो December के महीने में लॉन्च हो सकते हैं Redmi Note 11 सीरीज की वजह से, क्योंकि Redmi Note 11 सीरीज आ गई तो Realme 9 सीरीज आने आनी चाहिए, तो क्या 15 December के आसपास में ये स्मार्टफोन आ सकते हैं? और इनका ये भी कहना है कि इनकी जो प्राइस है वो क्या इंडिया में तेरह चौदह हज़ार रुपये से स्टार्ट होने वाली है 5G के साथ में। तो December में तो नहीं आएगा क्योंकि कंपनी ने ऑफिशियली कंफर्म कर दिया है कि Realme 9 सीरीज के जो स्मार्टफोन है वो लॉन्च होंगे 2022 में। 2022 के जनवरी में आप मान कर चल सकते हैं कि स्मार्टफोन आ सकता है। और अगर इस स्मार्टफोन की प्राइस के बारे में बात करें तो इसकी जो स्टार्टिंग प्राइस है Realme 9i जो स्मार्टफोन होगा वो आपको तेरह चौदह हज़ार रुपये की प्राइस पे देखने को मिलने वाला है। तो दोस्तों फाइनली ये थे आप लोगों के कुछ पूछे गए क्वेश्चंस जो कि मैंने इस video में cover किए। हालांकि क्वेश्चंस काफ़ी सारे हैं जो कि मैं cover करूंगा, तो मुझे लगता है कि तीन चार घंटे की वीडियो बन जाएगी। जिसका क्वेश्चन मैं कवर नहीं कर पाया उसके लिए सॉरी। अगर आपका कोई कोई क्वेश्चन और रह गया तो आप इसी वीडियो के नीचे कमेंट कर दीजिए, मैं आने वाले नेक्स्ट क्यू वीडियो में जरूर से आपके क्वेश्चन को कवर करने की कोशिश करूंगा। दोस्तों इस वीडियो में अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिएगा। इसके साथ अगर आपने अभी तक यार चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा।